यहाँ पे बनाया है मैंने सूजी का हलवा, साथ में बनाई है बिना प्याज लहसुन की आलू की सब्जी। फिर यहाँ पे बनाई है मैंने काले चने की सब्जी। फिर यहाँ पे हमने तले हैं पापड़ और साथ में बनाई है पूड़ी। तो यहाँ पे हमारी कन्या भोग की परफेक्ट थाली बनके तैयार हो चुकी है। हेलो फ्रेंड्स, gavran Tadka recipes में मैं वर्षा येवले आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। चले फिर हम इस थाली की रेसिपी देखते हैं। सबसे पहले बनाते हैं हम आलू की सब्जी। तो उसके लिए मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में मैंने ऑयल डाला है। ऑयल आपके हिसाब से यह इस्तेमाल कर सकते हो, कम ज़्यादा। ऑयल हमारा यहाँ पे गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे हम Khade masale, एक तेज पत्ता, एक दालचीनी का छोटा टुकड़ा, दो चार काली मिर्च और दो तीन लौंग। उसी के साथ मैंने एक चम्मच जीरा डाला है। ये सब चीज़ें अच्छे से हमारे फूल चुके हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे कद्दूकस की हुई एक इंच अदरक का टुकड़ा और उसी के साथ दो तीन हरी मिर्च जिसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब ये सब चीज़ें अच्छे से हमारी फ्राई हो चुकी है। तो अब इसमें हम डालते हैं पाउडर मसाले। पाउडर मसाले ऑयल में डालने से बहुत ही अच्छा सब्जी में कलर आता है। तो यहाँ पे मैंने डाली है रेड चिली पाउडर, उसी के साथ मैंने यहाँ डाला है धनिया पाउडर दो चम्मच, फिर हल्दी डाली है आधा चम्मच, नमक डाला है स्वाद के अनुसार। बस हमें मसाले यहाँ पे आधा मिनट फ्राई करने हैं, तीस सेकंड। और अब इसमें मैं डालूंगी आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर ज़रूर से डालेगा, इससे ना हमारी सब्जी बहुत ही चटपटी और अच्छी टेस्ट वाली बनती है। तो उसमें हम और डालेंगे टमाटर। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ के तीन टमाटर लिए हैं, जिसको बहुत ही छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। टमाटर को भी अच्छे से दो तीन मिनट हम फ्राई करके लेंगे। यहाँ पे मैंने दो मिनट अच्छे से टोमेटो फ्राई कर लिए हैं, आप देख सकते हो। अभी इसमें हम डालते हैं थोड़ा पानी और पानी के साथ फिर से हम ये मसाले और टमाटर पका कर ले लेंगे। बस आधा कप पानी डालना है और आधे कप पानी में हमें एक दो मिनट ये टमाटर और मसाले पका लेने हैं। दो मिनट के बाद आप देख सकते हो किस तरह से हमारे मसाले पक चुके हैं। अभी इसमें ना हमें उबले हुए आलू ऐड करने हैं। आपको सब्जी कितनी बनानी है उसके हिसाब से आप यहाँ पे आलू ले सकते हो। और ज़्यादा आपको टमाटर पका कर लेना हो तो आपके हिसाब से आप पका सकते हो। तो लेकिन मैंने हल्का दरदरापन टमाटर का इसमें रखा है। और इसमें ना मैंने सात आठ आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के और वो अच्छे से उबाल के फिर उसका छिलका निकाला है। तो थोड़ी मुझे ज़्यादा सब्जी बनानी थी तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे आलू का इस्तेमाल किया है। अब मैंने सब्जी में पानी डाल दिया है। सब्जी कितनी बनानी है पानी भी आप आपके हिसाब से सब्जी में इस्तेमाल कर सकते हो। पाँच छः मिनट मैंने सब्जी मीडियम गैस के ऊपर अच्छे से उबाल कर ली है। सब्जी पाँच मिनट उबालने के बाद यहाँ पे मैंने आलू का जो आलू मैश करने वाला मैशर रहता है वो वाला लिया है और हल्के सब्जी में मैंने आलू मैश करके लिए है। बहुत ज़्यादा नहीं मैश करने, हल्के हमें मैश करने हैं। फिर हमारी आलू की जो ग्रेवी बनेगी वो अच्छे से बन जाएगी। तो मैंने आलू मैश करने के बाद फिर से गैस को ना कम कर लिया है और कम गैस के ऊपर फिर से मैंने यहाँ पे ये सब्जी चार पाँच मिनट के लिए उबालने के लिए छोड़ दी है। यहाँ पे मैंने अच्छे से फिर से चार पाँच मिनट सब्जी उबाल ली है। अब सब्जी में हम डाल देते आधा चम्मच भुनी हुई कस्तूरी मेथी और उसी के साथ डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला और उसी के साथ हम डालते हैं बहुत सारा धनिया पत्ता। और यहाँ पे ये सब चीज़ें मिक्स करके सब्जी में दो मिनट सब्जी हम गैस के ऊपर रहने देते हैं। और धनिया पत्ता डालने के बाद मैंने दो तीन मिनट सब्जी अच्छे से उबाल ली है और हमारी सब्जी तैयार है। दो तीन मिनट के बाद आपकी सब्जी इस तरह से बनकर तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हो बहुत ही मस्त यहाँ पे हमारे आलू की तरीदार सब्जी तैयार है। अब अगली रेसिपी बनाते हैं हम काले चने की सब्जी। तो यहाँ पे रात भर मैंने काले चने भिगा कर रखे थे, फिर उसको पानी में से निकाल लिया। अब कुकर में चने हम उबाल कर ले लेते हैं। चने में मैंने थोड़ा सा नमक डाल के उबालने के लिए कुकर में चने रख दिए हैं। तो अब ना जब तक चने उबाल रहे हैं तब तक हम चने का मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाला तैयार करने के लिए कटोरी में सबसे पहले मैंने डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाले हैं, उसी के साथ आधा चम्मच गरम मसाला डाला है और यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाली है और उसी के साथ हम डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च। काली मिर्च ज़रूर डालेगा, काली मिर्च से काले चने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी स्वाद आता है। फिर इसमें डालेंगे आमचूर पाउडर। यहाँ पे मैंने एक चम्मच आमचूर पाउडर डाली है। अभी इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर और इसमें डालेंगे आधा कप पानी और पानी डाल के हम सब मसाले अच्छे से मिक्स करके लेंगे। यहाँ पे ना मैंने पानी के साथ अच्छे से सब मसाले मिक्स कर लिए हैं। आप देख सकते हो किस तरह से मैंने मसाले मिक्स किए हैं। बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पे मैंने ये मसालों का बैटर बनाकर तैयार कर लिया है। तो इस तरह से मसाले आप तैयार करोगे तो चने की सब्जी बहुत ही जल्दी बनेगी और टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पे हमारे काले चने उबल चुके हैं। किस तरह से उबले हैं मैं आपको दिखा देती हूँ। बहुत ही अच्छे से यहाँ पे ये चने हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे चने बनाने के लिए कढ़ाई मैंने गैस के ऊपर रख दी है। कढ़ाई में मैंने ऑयल डाला है, बहुत ही कम ऑयल डाला है। आप आपके हिसाब से ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हो। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले हम ऑयल में डालते हैं आधा चम्मच जीरा। जीरा डालने के बाद इसमें डालेंगे हम हरी मिर्च। यहाँ पे मैंने टिक्की वाली हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है, आप आपके साथ आपके हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हो मिर्च का। फिर मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करके डाला है। ये सब चीज़ें अच्छे से हमें ऑयल में फ्राई करके लेनी है। अब ये सब चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो जो हमने मसालों का बैटर तैयार कर लिया था वो मसाले इसमें डाल देने हैं और आधा एक मिनट हमें ये मसाले फ्राई करके ले लेने हैं। बस ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बस एक मिनट ही हमें ये मसाले फ्राई करने हैं। तो एक मिनट के बाद आप देख सकते हो किस तरह से मसाले हमारे बन चुके हैं। मसाले आसानी से ऑयल छोड़ देते। फिर मैंने उसमें उबले हुए चने डाले हैं और चने डाल के हमें चने को अच्छे से दो चार मिनट फ्राई करके लेना है। यहाँ पे मैंने चने अच्छे से दो तीन मिनट फ्राई की है। अब हमने सब्जी में सब चीज़ें डाली है, बस नमक डालना भूल गए थे तो अब इसमें हम डालते हैं नमक। और नमक डाल के हम फिर से चने एक बार चला लेते हैं और एक दो मिनट नमक डालने के बाद यहाँ पे मैंने चने अच्छे से चला लिए हैं। अब ये चने की सब्जी बनाने में बहुत देर नहीं लगती क्योंकि चने पहले से उबले हुए होते हैं। तो ऊपर से हम डालते हैं, ऊपर से यहाँ पे हम डाल देते हैं बहुत सारे हरा धनिया पत्ती। जैसे भंडारे में बनाते हैं ना ये चने काले, बिल्कुल उसी तरह के मैंने यहाँ पे ये काले चने बनाए हैं और टेस्ट भी आपको बिल्कुल भंडारे जैसे ही आने वाली है। तो यहाँ पे हमारी काले चने की सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। तो अब अगली रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो अगली रेसिपी है हमारा सूजी का हलवा। हलवा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर कढ़ाई चढ़ा दी है। तो यहाँ पे मैं एक कटोरी सूजी का हलवा बनाने वाली हूँ। उसके लिए मैंने आधा कटोरी घी लिया है। उसमें से आधा घी पहले मैंने कढ़ाई में डाला है और सबसे पहले मैंने घी में ड्राई फ्रूट डाले हैं, काजू और बादाम। और सूजी के साथ ही मैं काजू और बादाम घी में भूनने वाली हूँ। स्पेशल पहले से मैंने भून कर ड्राई फ्रूट नहीं लिए। सूजी के साथ ना अच्छे से ड्राई फ्रूट भी भून जाएंगे और एक साथ दो काम हमारे हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमें अच्छे से पाँच छः मिनट सूजी भूननी है। यहाँ पे मैंने बहुत डार्क सूजी भूनी नहीं है, आप आपके हिसाब से सूजी भून सकते हो, आपको कितनी डार्क चाहिए उसके हिसाब से। तो नॉर्मली ना हमारे महाराष्ट्र में जब सूजी का हलवा बनता है तो सूजी को बहुत ज़्यादा डार्क भुना नहीं जाता और बहुत हल्का भी नहीं भुना जाता, मीडियम यहाँ पे हमारे यहाँ सूजी भुनी जाती है। तो उसी तरह से यहाँ पे मैंने सूजी भुनी है। अगर आपको डार्क सूजी भून कर चाहिए तो आप आपके हिसाब से भून सकते हो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे सूजी का कलर ट्रांसफ़र हो चुका है। तो बस हमें इतनी ही सूजी यहाँ पे भूननी है। तो उसमें मैंने एक कटोरी शुगर डाली है। एक कटोरी सूजी के लिए एक कटोरी शुगर। बहुत ही अच्छा यहाँ पे हलवा बनकर तैयार हो जाएगा आपका, अच्छे से मीठा बनेगा। फिर यहाँ पे मैंने एक सूज एक कटोरी सूजी के लिए दो कटोरी पानी उबालने के लिए रख दिया था और पानी उबालते समय उसमें मैंने खड़ी इलायची डाल दी थी। अच्छे से पानी मैंने उबले आने तक उबाल लिया था। तो फिर उसका वो पानी मैंने यहाँ हलवे में डाल दिया है और सूजी के साथ पानी मिक्स कर लिया है और फिर से जो हमारा घी बचा था वो वाला घी इसमें डाल दिया है। और अब अच्छे से हमें ये सूजी मीडियम गैस के ऊपर दो चार मिनट भून लेनी है। तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये सूजी का हलवा हमारा बन चुका है। टेक्सचर, कलर कितना मस्त आ चुका है और देखते ही खाने का मन हो रहा है कि नहीं। बहुत ही सॉफ्ट ये हलवा बनेगा और मुंह मुंह में जाके ही घुल जाएगा। तो देखिए कितना मस्त यहाँ पे हमारा सूजी का हलवा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम बनाते हैं हमारी दूसरी रेसिपी। अब यहाँ पे हम बनाने वाले हैं पूरियाँ। पूरी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ली है ढाई चम्मच गेहूं का आटा। उसमें हम डालने वाले हैं स्वाद के अनुसार नमक, उसी के साथ एक चम्मच ऑयल और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे शुगर। थोड़ा सा मतलब आधा चम्मच शुगर। शुगर आप पूरी में ज़रूर से डालेगा। शुगर डालने के बाद ना पूरी ज़्यादा ऑयल नहीं पीती है, बहुत ही अच्छी पूरी बनकर आपकी तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से सब चीज़ें ऑयल आटे में डाल दी है। तो आप थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटे में हम आटा लगा कर ले लेते हैं। अब ना आटे में मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के पूरी का आटा बना कर ले लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने पूरी का आटा तैयार कर लिया। आप देख सकते हो किस तरह से मैंने आटा बना लिया है। अब इसके छोटे छोटे पेड़े तोड़ लेते हैं। आपको पूरी बड़ी छोटी किस तरह से बनानी है उसके हिसाब से यहाँ पे ये पेड़े तोड़ कर ले लीजिएगा और एक एक पेड़ा लेके हम पूरी बेल लेते हैं। तो आप देख सकते हो मैंने किस तरह से पूरी बेल ली है। बिल्कुल इसी तरह से बाकी की पूरियाँ भी मैं बेल कर ले लूँगी। यहाँ पे ना पूरी तलने के लिए पहले से ही ऑयल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था, तो ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब एक एक पूरी हम ऑयल में डाल लेते हैं और पूड़ियाँ तल कर ले लेंगे। ऑयल को अच्छे से आपको हाई हीट के ऊपर गर्म करना है और गैस मीडियम रखते हुए आपको पूरियाँ तलनी है। तो आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे हमारी पूरी फूल रही है और कलर टेक्सचर तो पूरियों का कितना मस्त आया है। बाकी की पूरी भी मैं इसी तरह से तल कर ले लूँगी। पूरी तलने के बाद यहाँ पे मैंने पापड़ भी तल लिए थे। अब हम कर लेते हैं थाली तैयार। थाली में सबसे पहले रखेंगे हमारा हलवा, फिर रखेंगे हमारे आलू की सब्जी, उसके साथ रखेंगे हम हमारे काले चने। फिर यहाँ पे मैं डालने वाली हूँ पापड़ तला हुआ। एक पापड़ को मैंने तोड़ के उसके टुकड़े बना ली है। आप आपके हिसाब से थाली में पापड़ रख सकते हो। तो यहाँ पे पूड़ियाँ भी मैंने रख दी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।